गाइज आज की इस वीडियो में जो अपन strategy देखेंगे बहुत Simple, बहुत आसान strategy है। आज की strategy में एक भी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है इंडिकेटर ज़्यादातर लैगिंग होते हैं, ठीक है। तो बहुत Simple strategy है, ठीक है। देखो क्या करना है, वन मिनट के टाइम फ्रेम को यूज़ करना है। इसमें वन मिनट के टाइम फ्रेम पर अपन आ गए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमें इसको हटा देते हैं। ये तो पंद्रह मिनट वाली strategy है, ठीक है। ये अगर आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो का लिंक आपको दे देंगे, आप देख लोगे, बाद में सीख लेना। पहले अभी वाली सीखो, ठीक है। अभी वाली strategy देखो कैसे यूज़ करना है। वन मिनट का टाइम फ्रेम, उसके बाद क्या करना है, जैसे ही मार्केट ओपन होती है, यहाँ पर ओपन हुई पहली कैंडल, ठीक है। देखो आपको रूल्स फॉलो करने हैं, बहुत Simple और आसान strategy है। पहली कैंडल मिल गई नौ पंद्रह पे ओपन हो गई, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से अपन पांच कैंडल गिनेंगे आगे, ठीक है। वन मिनट की पांच कैंडल, तो पहली ये हो गई, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई, ठीक है। कंसेप्ट समझ लो, लाइव मार्केट चल रही है, ये देख लो, अभी लाइव मार्केट में ट्रेड भी करके अपन देख लेंगे, ठीक है। लाइव मार्केट में भी प्रैक्टिस कर लेंगे अगर सेटअप बनेगा, ठीक। चलिए कंसेप्ट समझिए पहले। देखो आज कितने ट्रेड मिले हैं वो समझ लो, और साथ में अभी जो है अभी दो घंटे पड़े हैं, अभी देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो नौ पंद्रह पर जैसे ही मार्केट ओपन होती है, ठीक, क्या करना है, पहली कैंडल, दूसरी कैंडल, तीसरी कैंडल, चौथी कैंडल, पांचवी कैंडल, ठीक है। वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक, पांच कैंडल। तो पहली पांच कैंडल हमें देखनी है, ठीक है। तो पांच कैंडल हमने देखी, यहाँ पर कंप्लीट होती है। अब इनमें से सबसे हाईएस्ट पॉइंट कौन सी कैंडल का है, तो इसका है, तो इसका हाई मार्क कर लेंगे। और इनमें से सबसे लो पॉइंट किसका है, इसका, तो इसका लो मार्क कर लेंगे। ध्यान से समझना, सिर्फ ये इतना ही नहीं है कि हाई लो मार्क कर लिया बस काम बन गया, नहीं, इसके साथ में रूल्स है, ठीक है। देखो क्या है, इससे पहले आपने ये strategy ना तो कहीं देखी होगी ना कहीं सुनी होगी। तो यहाँ पर अपन हाई लो मार्क कर लेते हैं इस कैंडल का, ठीक है, ये लो, ठीक है, ये अपन ने कर लिया, ओके, ठीक। चलो ये पांच कैंडल हो गई। अब इसको आगे खींचेंगे, इस तरीके से खींच देंगे। अब आगे क्या हुआ अपन को नहीं पता, ठीक। अब आगे क्या करना है, आगे अपन को पांच कैंडल और गिननी है, ठीक है, पांच कैंडल और काउंट करनी है। तो यहाँ पर देखते हैं ये अपनी पांच कैंडल हो गई, ठीक। उसके बाद यहाँ से गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। तो इन पांच कैंडल में अपन को कोई भी रिजल्ट नहीं मिला, ठीक है। ये बॉक्स बनाने के बाद अगली पांच कैंडल देखनी है। अगली पांच कैंडल में ब्रेकआउट या तो इधर हो जाए या तो इधर हो जाए। अगर इधर ब्रेकआउट होगा तो हम कॉल साइड की एंट्री लेंगे, अगर इधर ब्रेकआउट होगा तो हम पुट साइड की एंट्री लेंगे, ठीक। लेकिन आपने देखा कि यहाँ पर पांच कैंडल में ब्रेकआउट नहीं हुआ, तो कोई बात नहीं, अब हम इसको हटा देंगे इस बॉक्स को, ठीक है।
चलो इस बॉक्स को यहाँ से हटा दिया। हटाने के बाद अब यहाँ से फिर से अपन पांच कैंडल देखेंगे। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, जो पांच कैंडल देखनी है वो हमें पाँच के मल्टीपल के टाइम फ्रेम को यूज़ करके ही देखना है, ठीक है। देखो क्या है, समझो, यहाँ पर नौ पंद्रह, ठीक है, तो यहाँ से गिनना शुरू किया। अब ऐसा नहीं है कि अपन कहीं से भी गिनेंगे, यहाँ से गिनना शुरू कर दें नाइन ट्वेंटी वन से, नहीं, हमें अगर गिनना है तो इससे गिनना है, ठीक है, जो पाँच के मल्टीपल पे आता है, यानी पंद्रह, बीस, पच्चीस, नौ पंद्रह, नौ बीस, नौ पच्चीस, नौ तीस, लेकिन इसमें भी आगे अभी आप देखोगे चेंज आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन जो शुरुआत करनी है, जो पहली कैंडल लेनी है, वो हमें नौ बज के पंद्रह मिनट, ठीक है, फिर नौ बीस, नौ पच्चीस, मतलब पाँच के मल्टीपल वाली ही कैंडल से शुरू करनी है, हमें पाँच कैंडल गिननी है। पाँच कैंडल की काउंटिंग पाँच के मल्टीपल में जो आती है उसी से शुरू करेंगे, ठीक। तो अब यहाँ पर जैसे इसमें अपन का ब्रेकआउट नहीं हुआ तो यहाँ पर अब क्या करेंगे, नाइन ट्वेंटी से अपन गिनेंगे, ठीक है। तो पहली कैंडल, दूसरी कैंडल, तीसरी कैंडल, चौथी कैंडल और ये हो गई पांचवी। नौ बज के चौबीस मिनट पर जो शुरू हुई है ये पांचवी कैंडल हो गई। अब इसमें सबसे लोएस्ट पॉइंट कौन सा है, सबसे लो पॉइंट है ये वाला, ठीक। और इन पांच कैंडल में सबसे हाई पॉइंट कौन सा है, ये वाला। तो अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो इसका हाई लो मार्क कर लेते हैं, ठीक। चलिए इसका हाई लो अपन मार्क करेंगे, ये हो गई और ये हो गया हाईएस्ट पॉइंट, ठीक है, और ये हो गया इसका लो। चलो तो उसके बाद इसको यहाँ पर इस तरीके से खींच देंगे। चलो खींच दिया। अब फिर से हम पांच कैंडल गिनेंगे, ठीक है। तो पहली ये वाली, ये वाली और ये मिला करके, ठीक है, ये मिला करके हमारी पांच कैंडल हुई है यहाँ तक, ठीक। अब इसके बाद हमें गिननी है, तो पहली हो गई, दूसरी हो गई। दूसरी कैंडल आप देख रहे हो यहाँ पर ब्रेकआउट दे देती है, इस बॉक्स के बाहर निकल जाती है। अगर इधर निकलती तो इधर अपन ट्रेड बनाते हैं, अब ये इधर निकली तो हम इधर ट्रेड बनाएंगे, ठीक है। चलो अब इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया। अब जैसे ही इसका लो कटेगा, जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है इसके लो कटते ही एंट्री ले लेनी है, और जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है उसके यहाँ पर हम स्टॉप लॉस लगा लेंगे। Simple है, आसान है, लेकिन वीडियो में अभी बने रहना, ठीक है। बारीकियों को समझ लो, बहुत Simple, बहुत इजी, बहुत इफेक्टिव strategy है, ठीक है। चलो तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पर एंट्री बना लेंगे। चलिए एंट्री बना लेते हैं। शॉर्ट पोजीशन यहाँ बना ली एंट्री और यहाँ हो गया स्टॉप लॉस, ठीक है। यहाँ पर रखा हमने स्टॉप लॉस और यहाँ पर हमारा जो आएगा टारगेट, ये यहाँ पर one is to one point five का टारगेट लेकर हमें मार्केट से बाहर हो जाना है। अब टारगेट को ध्यान रखना, टारगेट भी कैसे लेना है। यहाँ पर देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है, पाँच कैंडल के अंदर ही टारगेट मिल जाना चाहिए।
ठीक है, अभी कंसेप्ट क्लियर करते रहिए, समझते रहिए ध्यान से, ठीक है, बहुत आसान है, कंफ्यूज नहीं होना। पहली पांच कैंडल, ठीक है, पांच कैंडल को लेकर अपन को जो है एक बॉक्स बनाना है, ठीक, पांच कैंडल को। लेकिन पहल लेकिन जो पहली कैंडल गिननी है वो हमें पाँच के मल्टीपल के टाइम फ्रेम के हिसाब से गिननी है, ठीक है। नौ पंद्रह, नौ नौ पंद्रह, नौ बीस, नौ पच्चीस, दस पंद्रह, दस बीस, पच्चीस, तीस, ठीक है, पैंतीस, चालीस, इस तरीके से। चलो उसके बाद जब बॉक्स बना लेंगे तो अगली पांच कैंडल के अंदर ब्रेकआउट हो जाना चाहिए और उसके बाद अगली पांच कैंडल के अंदर टारगेट मिल जाना चाहिए, ठीक है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अभी आप धीरे धीरे कंसेप्ट को समझते जाओगे और बहुत Simple है। ये टारगेट हमें मिल गया, चलो टारगेट मिल गया। अब क्या करना है, पांच कैंडल हमें फिर से इग्नोर कर देनी है, ठीक। तो हमें किस कैंडल ने टारगेट दिया है, इस कैंडल पे टारगेट मिला है। अब यहाँ से पाँच, तो हमें इस कैंडल ने टारगेट दिया है, तो अब यहाँ से पांच कैंडल इग्नोर कर देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच कैंडल हमने इग्नोर कर दी 935 तक, ठीक। अब यहाँ से जो है हम फिर से पांच कैंडल गिनेंगे, ठीक है। अब यहाँ से जैसे मान लीजिए पांच कैंडल यहाँ पर अपन इग्नोर करते तो फिर यहाँ से गिनते, या यहाँ करते तो भी यहाँ गिनते। गिनेंगे हम पाँच के मल्टीपल पे ही, जैसे 35 है तो यहाँ से गिन सकते हैं। तो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ये पांचवी कैंडल 939 वाली हो गई। यहाँ पर एक बॉक्स हम फिर से बना लेंगे, ठीक है। ये देखो 935 से हमने गिना है, सबसे हाईएस्ट पॉइंट इस कैंडल ने लगाया है, तो ये हो गया सबसे हाई और सबसे लो हो गया ये। चलो अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको खींचकर आगे बढ़ा देंगे, ठीक है। अब देखो फिर से ब्रेकआउट का वेट करेंगे। कौन सी कैंडल ने ब्रेकआउट किया, इस कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। ये देखो ये पहली है, ये दूसरी है, ये तीसरी कैंडल, चौथी और ये पांचवी कैंडल। इनको हमने लेकर कंसीडर करके ये बॉक्स बनाया है, ठीक है, इन कैंडल को लेकर। अगली कैंडल ने ही, अब अगले पांच कैंडल के अंदर हमें ब्रेकआउट चाहिए, तभी अपनी कंडीशन, तभी अपना सेटअप बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया। अब इसका जैसे ही हाई कटेगा अपन एंट्री बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जैसे ही इसका हाई यहाँ पर ब्रेक हुआ, इस कैंडल ने किया, यहाँ पर अपन एंट्री बना लेंगे लॉन्ग पोजीशन, ठीक। अब इसमें स्टॉप लॉस आपके छोटे रहेंगे, चाहो तो one is to one point five या वन इस टू वन पर भी निकल सकते हो। यहाँ पर देखो ये हो गया अपना स्टॉप लॉस और ये हो गया one is to one point five का अपना टारगेट। कौन सी कैंडल ने टारगेट दिया, अगली पांच कैंडल के अंदर ही टारगेट चाहिए, ये भी ध्यान रखना। इसके पीछे लॉजिक क्या है, ऐसा क्यों अपन बोल रहे हैं, अपन डिस्कस कर रहे हैं, वो अभी आप समझ जाओगे, ठीक है। तो अगली ही कैंडल ने टारगेट अपन को दे दिया, इसने यहाँ पर एंट्री बनी और इस कैंडल पे अपन को टारगेट मिल गया, सेकंड वाली 942 वाली ने टारगेट दिया। अब यहाँ से पांच कैंडल हम फिर से इग्नोर करेंगे, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच कैंडल 947 पर हमने इग्नोर कर दी, ठीक है। अब यहाँ से जब इग्नोर कर दी कैंडल तो अगले पाँच कैंडल फिर देखनी है, लेकिन पाँच के मल्टीपल पर, तो अभी इसको नहीं कंसीडर कर सकते 947 को भी, 48 भी नहीं होगा, 49 भी नहीं होगा, 50 ये कंसीडर हो जाएगी, ठीक है, 950 वाली। तो अब यहाँ से पाँच कैंडल फिर गिनेंगे, तो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, ये पांचवी कैंडल, ठीक है, नौ बज के चौवन मिनट वाली। अब यहाँ पर जो है फिर से हाई लो मार्क करेंगे, 950 वाली पहली है और इसमें सबसे हाईएस्ट ये वाली है 951 वाली, ठीक है। तो इसके हाई से लेकर के और इसको इसके लो तक, ठीक है, 940, 954 वाली कैंडल का लो पॉइंट लेंगे, ठीक है, क्योंकि सबसे लो इसी ने लगाया है, मतलब 954 का ही नहीं लेना है, 954 का मतलब ये है क्योंकि सबसे ये देखो ये पांच कैंडल हो गई, ठीक है, ये पांच कैंडल में सबसे लोएस्ट पॉइंट इस वाली कैंडल का है नौ चौवन का, 954 का, सबसे हाईएस्ट पॉइंट इसका है तो इसका हाई ले ली, सबसे हाईएस्ट पॉइंट इसका है तो इसका हाई मार्क कर लिया, इसका लो मार्क कर लिया, बस, ठीक। अब अगली पांच कैंडल में हमें ब्रेकआउट चाहिए, तो अगली ही कैंडल ने ब्रेकआउट दे दिया, इसने ब्रेकआउट दे दिया, इसका लो जैसे ही कटेगा अपन एंट्री बना लेंगे और यहाँ पर अपन स्टॉप लॉस डाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर स्टॉप लॉस डाल लेते हैं। अब ध्यान से समझते चलो, इसको ऐसा नहीं है कि कहीं से भी शुरू कर देना है, कंप्लीट देखिए अभी आगे प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, आपके सामने मार्केट में प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पर देखो ये हो गया, ठीक, और one is to one point five का टारगेट अगली पांच कैंडल में अपन को चाहिए, तो मिल गया। कौन सी कैंडल ने दिया? I think इसने दिया है, ठीक है, हाँ इसने टारगेट दे दिया। चलो अब यहाँ से पांच कैंडल इग्नोर कर देंगे, एक दो तीन चार पाँच, ये दस बज के दो मिनट वाली कैंडल हमने इग्नोर कर दी। अब क्या करेंगे, अब फिर से पांच कैंडल देखेंगे, लेकिन पाँच के मल्टीपल के टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ से नहीं होगा, यहाँ से भी नहीं, यहाँ से दस बज के पाँच मिनट से हम शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ से पाँच कैंडल देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच, इस पाँच कैंडल दस बज के नौ मिनट, ठीक, तो यहाँ से मार्किंग करेंगे अब। तो सबसे हाईएस्ट पॉइंट किस में आएगा, सबसे हाई तो यही है, ठीक है, यहाँ से हाई हो गया और लो आएगा इसका इस कैंडल का। चलो अब जिस भी कैंडल ने सबसे लोएस्ट लो लगाया होगा उसी को मार्किंग हमें करना है, ठीक है। तो लीजिए अब इसको खींच दिया। अब अगली पांच कैंडल में ब्रेकआउट चाहिए, तो क्या हुआ या नहीं वो देखते हैं, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से अगली कैंडल ये है एक, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, इस ग्रीन कैंडल तक ब्रेकआउट नहीं हुआ, तो अब हम इग्नोर कर देंगे, ये सेटअप यहाँ से हटा देते हैं। चलिए इसको यहाँ से हटा दिया।
इसको यहाँ से हटा दिया। अब फिर से यहाँ से आगे पाँच के मल्टीपल पे देखेंगे, ठीक है। तो ये दस पंद्रह से हम शुरू कर सकते हैं, तो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, ठीक है, दस बज के उन्नीस मिनट तक। अब यहाँ पर देखते हैं दस उन्नीस, ठीक, तो यहाँ पर मार्किंग करेंगे, ठीक है, दस पंद्रह हो गई यहाँ से, और दो तीन चार पाँच, ठीक है, सबसे लोएस्ट पॉइंट ये हो जाएगा। तो यहाँ से अगर देखेंगे तो ये हो गया, और यहाँ पर अब देखते हैं, ठीक, यहाँ पर देखेंगे तो क्या हुआ, यहाँ पर इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, ठीक है, इसने ब्रेकआउट दिया, अगली बार इसका लो नहीं कटा, ठीक है, तो एंट्री नहीं लेंगे, अब इसको यहाँ से हटा लेंगे, ठीक। अब आगे फिर से देखेंगे, ओके, कंसेप्ट एक बार क्लियर कर लो, वीडियो को दोबारा देख लेना चाहे। यहाँ से पांच कैंडल, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब आगे पाँच का मल्टीपल देखेंगे, अट्ठाईस उनतीस तीस, यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, ये पांचवी, ये पांच कैंडल हो गई, ठीक है, ये हो गई पांच कैंडल दस पैंतीस तक, ठीक है। यहाँ से लिया से है, याद आ गया, तो तीस से है। अब यहाँ पर देखो ये वाली कैंडल चौंतीस वाली कैंडल है, तो सबसे हाईएस्ट पॉइंट इस पे है, ठीक है, तो सबसे हाई पॉइंट ये और सबसे लो पॉइंट यहाँ पर है, तो हाई से लो हम यहाँ पर इसका हाई मार्क करेंगे और इसका लो मार्क करेंगे। चलो ये हो गया, ठीक। अब अगली पांच कैंडल में ब्रेकआउट चाहिए, तो नेक्स्ट कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया, लेकिन उससे अगली कैंडल ने इसको नहीं ब्रेक किया, तो हमने यहाँ पर एंट्री नहीं बनाई, अब ये भी हटा देंगे, ठीक। तो अब इसको इग्नोर कर दिया। अब आगे पांच कैंडल फिर से देखते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं एक बार। यहाँ से एक दो तीन, ये दस पैंतीस की हो गई ना, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच कैंडल। अब यहाँ पर देखोगे तो ये हो गई अपनी दस पैंतीस से अगर लेकर चलेंगे तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच कैंडल ये हो गई। अब यहाँ पर अपन मार्किंग करेंगे, यहाँ से ये हाई हो गया और ये हो गई अपनी मार्किंग। चलो ठीक है, अब क्या लो ब्रेक हुआ? हाँ, इसमें ब्रेक हो गया, इस कैंडल ने लो ब्रेक किया, ठीक है। यहाँ पर ध्यान से <clears throat> यहाँ पर ध्यान से देखो, ये टेन थर्टी नाइन वाली कैंडल है, तो इसका लो जो है ये देखो, इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया, ठीक है। अब इसके ब्रेकआउट पर हम एंट्री लेंगे, लेकिन नेक्स्ट कैंडल ने इसको जो है ब्रेक किया है क्या? हाँ, इसको ब्रेक किया है, तो यहाँ पर अपन एंट्री बनाएंगे और ये वाला पॉइंट अपना स्टॉप लॉस हो जाएगा, ये स्टॉप लॉस और यहाँ पर अपनी एंट्री, ठीक। उसके बाद अपन जो है यहाँ पर टारगेट लेंगे, ठीक है, शॉर्ट पोजीशन, ये हो गई एंट्री, ये हो गया स्टॉप लॉस और ये हो गया अपना टारगेट। ठीक है, अब टारगेट हमें पाँच कैंडल तक मिलना चाहिए। ठीक है, तो पाँच कैंडल में टारगेट एक दो तीन चार पाँच, ये पांचवी कैंडल रेड वाली बनी है, यहाँ वन वन का टारगेट हमें मिला। अब यहाँ पर हम बाहर हो जाएंगे। ठीक है, इससे पहले टारगेट मिल जाता तो हम पहले बाहर हो जाते, बाद में मिला है तो बाद में बाहर हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ से पाँच कैंडल फिर यहाँ से इग्नोर करेंगे, एक दो, सॉरी टारगेट कहाँ पर मिला है इस पे, हाँ, तो एक दो तीन चार पाँच यहाँ पर इग्नोर किया। उसके बाद यहाँ से अपन जो है पाँच कैंडल आगे लेंगे, तो एक यहाँ से नहीं लेंगे, इक्यावन है, टेन पाँच के मल्टीपल पे देखेंगे तो दो ये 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 है, ठीक, ये वाली। अब यहाँ से अपन फिर से पाँच कैंडल लेते हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये पाँच हो गई। अब इसका हाई लो जो है मार्क करेंगे, अगली कैंडल, अगली पाँच कैंडल में ब्रेक होना चाहिए, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि कंसोलिडेट है। अब यहाँ से फिर से पाँच कैंडल देखते हैं, जब टारगेट मिल जाएगा तो पाँच कैंडल इग्नोर करना है, और नहीं अगर ब्रेक होता है, ठीक है, एंट्री नहीं मिलती है तो फिर यहाँ से आगे देखेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये सबसे लोएस्ट पॉइंट है, ये सबसे हाईएस्ट पॉइंट है। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे अगर तो यहाँ पर कौन सी कैंडल ने ब्रेक किया, इसमें देखो इसको लगा कर देख लेते हैं। ठीक है, एक दो तीन, ये हो गई पहली, दूसरी कैंडल, ये तीसरी और ये फोर्थ, ये फिफ्थ। ठीक है, ग्यारह नौ वाली फिफ्थ कैंडल है। अभी इसको देखो, यहाँ से अपन इसको मार्क कर लेते हैं, ये लीजिए। अब आगे पांच कैंडल में हमें चाहिए ब्रेकआउट, तो पांच कैंडल में क्या हुआ, ठीक है, पांच कैंडल में ब्रेकआउट अपन को चाहिए, तो ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी नहीं हुआ। ठीक है, यहाँ पर देखोगे तो इसमें नीचे ब्रेकआउट हुआ, लेकिन इस कैंडल ने इसका लो ब्रेक नहीं किया, तो एंट्री नहीं लेंगे। ठीक है, इसको इग्नोर कर दिया। उसके बाद फिर से पांच कैंडल देखते हैं, ये देखो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ये पांच कैंडल। ठीक है, तो अब ये पांच कैंडल है, इसको मिलाकर तो इसका हाईएस्ट पॉइंट ये हो जाएगा। कंसेप्ट क्लियर हो गया एक बार, ठीक है, समझ आ गया है। अब थोड़ा प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ से, देखो इसको करते चलना है, अभी लाइव मार्केट देखनी है ना तो यहीं से इसको करते चलना है, ऐसा नहीं कि बीच में कहीं से भी शुरू कर दो, कहीं से भी शुरू नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ से अपन ने देखा पांचवी कैंडल अपन ने इसको कंसीडर किया है। ठीक है, तो इससे पहले दो तीन चार पाँच, ये हो गई पांच कैंडल। ठीक है, तो इसका जो है हाईएस्ट पॉइंट तो ये चली गई। ठीक है, और लोएस्ट पॉइंट ये हो गया, तो यहाँ भी नहीं बना। अब यहाँ पे फिर से इग्नोर करेंगे, यहाँ से चलाएंगे इसको, कहाँ से, यहाँ से, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी। इसमें I think कहीं यहाँ भी नहीं कटेगा, ठीक है, हाई लो यहाँ भी नहीं कटा। आगे देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, इसमें भी नहीं ब्रेक हुआ, पाँच, इसमें ब्रेक हुआ है शायद, पाँच कैंडल, और इसका हाई जो है नहीं ब्रेक हुआ। चलो कोई बात नहीं, तो फिर से देखते हैं पाँच कैंडल, एक यहाँ से ग्यारह चालीस से देखना शुरू करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, इसका हाई मार्क कर लिया, लो मार्क कर लिया, ये लो हो गया, पाँच कैंडल में ब्रेक होना चाहिए, तो एक दो तीन चार पाँच नहीं ब्रेक हुआ। अब आगे फिर से देखेंगे, ये रही पहली कैंडल, दो तीन चार पाँच, ठीक है, आगे पाँच कैंडल में ब्रेक होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, नहीं ब्रेक हुआ, ठीक है। अब आगे पाँच कैंडल फिर देखेंगे, तो ये रही पहली, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी कैंडल, ठीक है, पांचवी। आगे पांच कैंडल में ब्रेकआउट चाहिए, नहीं हुआ, एक दो तीन चार पाँच, फिर से देखेंगे यहाँ से, ठीक है, पहली बारह दस पे, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी। आगे पांच कैंडल में ब्रेकआउट चाहिए, तो पहली इसी ने ब्रेक कर दिया, आगे फिर ब्रेक नहीं हुआ, तो फिर से आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, और फिर से पाँच के मल्टीपल का देखेंगे, और पाँच के मल्टीपल में देखेंगे तो यहाँ से चलेंगे अब, ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, आगे ब्रेकआउट चाहिए पाँच कैंडल में, तो एक दो, इसने ब्रेक किया अपसाइड, लेकिन नेक्स्ट कैंडल ने इसको ब्रेक नहीं किया, ठीक है, फिर इग्नोर करेंगे। अब फिर से पाँच के मल्टीपल में देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ से देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, अब ये पाँच कैंडल हो गई, ये पाँचवीं है, ठीक है। अब यहाँ पर अगली पाँच कैंडल में ब्रेकआउट चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, नहीं हुआ, तो अब यहाँ से फिर से देखेंगे पाँच कैंडल, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, ये पाँच कैंडल बारह चवालीस, ठीक है, एक दो, अब ये पाँच कैंडल बारह चवालीस, यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, बारह चौवालीस, ठीक है, ये पांचवी कैंडल हो गई, और सबसे लोएस्ट पॉइंट ये हो गया, एक दो तीन चार पाँच, सबसे हाई ये हो गया, ठीक है, ये हो गई बारह चवालीस और इसका लो ये हो गया, लीजिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बन गया अपना सेटअप, सेटअप बन गया, तो यहाँ पर इस कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया और इसके लो कटते ही अपन ने एंट्री बना ली, ठीक है, इसके लो कटते ही यहाँ पर लो ब्रेक होते ही एंट्री बनाई, एंट्री बनाने के बाद यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन, और यहाँ पर अपन स्टॉप लॉस रख लेंगे जिस कैंडल ने बॉक्स का लो ब्रेक किया है, और one is to one point five का टारगेट जो कि अपन को इसी कैंडल में मिल जाता है, फ्लो पॉइंट इसी कैंडल पे मिल जाता है, ये वाली कैंडल पे, क्योंकि अपन को टारगेट अगली पाँच कैंडल पे चाहिए, क्योंकि अप, क्योंकि अपन को टारगेट अगली पाँच कैंडल पे चाहिए तो नेक्स्ट कैंडल पे ही अपन को इन दो कैंडल में टारगेट मिल जाता है। चलो तो गाइज यहाँ पर जैसे अपन को टारगेट मिल गया, ठीक है, तो Simple strategy, आपको कुछ नहीं करना, कंसेप्ट आप समझ गए होंगे। पहली पांच कैंडल में अपन को जो है देखकर, ठीक है, पांच के मल्टीपल टाइम फ्रेम पर अपन को देखना है और पांच कैंडल को लेकर सबसे हाईएस्ट पॉइंट, सबसे लोएस्ट पॉइंट अपन को मार्क करना है। अगली पांच कैंडल में ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगली पांच कैंडल के अंदर अंदर टारगेट मिल जाना चाहिए, ठीक है। जो कैंडल ब्रेकआउट करेगी या ब्रेकडाउन करेगी उस कैंडल के ब्रेकआउट पर, ठीक है, यहाँ पर देखो जिस कैंडल ने ब्रेकआउट किया, यहाँ पर इसके लो कटने पर एंट्री लेना है, यहाँ पर स्टॉप लॉस डाल लेना है, ठीक है। अगर इधर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पर एंट्री और यहाँ पर स्टॉप लॉस, बस इतना ही काम है। और जब टारगेट मिल जाएगा तो पांच कैंडल को इग्नोर करना है, फिर आगे शुरू करना है, ठीक है। तो ठीक है, इतना रूल्स आपको समझ में आ गया। अब और समझ लो यहाँ पर, ठीक है, एक रूल्स और समझ लो। इस पर कम से कम नहीं ज़्यादा तो आपको पंद्रह दिन तक, ठीक है, पंद्रह दिन तक वन लॉट से, ठीक है, पंद्रह दिन तक वन लॉट से पेपर ट्रेड करना है और डेली अपने ट्रेड को लिखना है पंद्रह दिन, ठीक है। आप खुद जब सेटअप को अच्छे से समझ पाएंगे, अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, तभी आपका कॉन्फिडेंस आएगा, तभी आप सेटअप को यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।